नमस्कार दोस्तों, All Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों ये वाले क्वेश्चन जो है साइंस के, सामान्य विज्ञान के, ये बार बार आ रहे हैं। ज़रा चेक करिए आपसे ये क्वेश्चन बन रहे हैं या नहीं। यदि आपको 2022 और 23 में जो एग्जाम देने जा रहे हैं, यदि उसमें सामान्य विज्ञान साइंस के ये क्वेश्चन आ गए तो आपसे बनेंगे या नहीं। टारगेट देते हैं आपको 50% आधे क्वेश्चन सही करने का। देखते हैं कौन कौन आधे क्वेश्चन सही कर पाता है। स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना देर के हुए। पहला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया है विकिरण के सभी प्रकारों मतलब अल्फा बीटा गामा का पता लगाने और उनकी माप के लिए प्रयोग किए जाने वाला उपकरण कौन सा है? तो राइट आंसर हो जाएगा Geiger counter, option number A Geiger counter प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मोटर गाड़ियों के एग्जॉस्ट में से निकले निकलने वाली निम्नलिखित गैसों में से कौन सी गैस जहरीली होती है? तो मोटरसाइकिल हम चलाते हैं, उसके एग्जॉस्ट में से, साइलेंसर में से कार्बन मोनोऑक्साइड निकलती है, जो कि एक जहरीली गैस भी है। Option number A right answer है। चारकोल घर में क्या जलाकर बनाया जा सकता है? तो चारकोल जो है ये आप हवा की अनुपस्थिति में लकड़ी को जलाएंगे तो बन सकता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। खाना बनाने के लिए प्रयुक्त बायोगैस किसका मिश्रण होता है? तो खाना बनाने के लिए प्रयुक्त जो बायोगैस होती है उसमें आपकी मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड होती है। बायोगैस की बात हो रही है, मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड। कमेंट करके बताइए एलपीजी का मुख्य घटक क्या है? जो हम घर पे सिलेंडर यूज करते हैं ना एलपीजी का, उसका मुख्य घटक क्या है? आप ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। अगला क्वेश्चन देखिए, जब सोडियम बाइकार्बोनेट को अत्यधिक गर्म किया जाता है तो क्या उत्पाद बनेगा? तो सोडियम बाइकार्बोनेट को बहुत ज़्यादा गर्म कर दोगे तो सोडियम कार्बोनेट बन जाएगा। Option number A sodium carbonate प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित विकल्पों में से कार्बन का सबसे शुद्ध रूप क्या है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, कार्बन की बात हो रही है और सबसे शुद्ध रूप तो एंथ्रेसाइट, ये कार्बन का सबसे शुद्ध रूप है। ऑप्शन नंबर ए एंथ्रेसाइट प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किससे स्टेनलेस स्टील में कठोरता आती है? तो स्टेनलेस स्टील को आप यदि कठोर करना चाहें तो उसमें आपको कार्बन का प्रतिशत बढ़ाना पड़ेगा। कार्बन का प्रतिशत बढ़ा के स्टेनलेस स्टील को आप और मजबूत और कठोर बना सकते हैं। निम्नलिखित में से क्या जल में घुलनशील नहीं है? जल में नहीं घुलता है, घुलता है। यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से आपका लेड सल्फेट, ये जल में नहीं घुलेगा। लेड सल्फेट प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से किसके द्वारा सक्रिय काठ कोयला का प्रयोग करते हुए शुद्ध तत्वों में से रंजक पदार्थों को दूर किया जाता है? तो शुद्ध तत्व है उसमें से यदि आपको रंजक पदार्थों को दूर करना है, प्रक्रिया है अधिशोषण। ऑप्शन नंबर सी अधिशोषण प्रश्न के लिए राइट आंसर है। चार्नोबिल महाविपदा किसके प्रदूषण का परिणाम है? अभी आपने चार्नोबिल के बारे में सुना भी होगा। चार्नोबिल किस देश में पड़ता है कमेंट करके बताइए। तो चार्नोबिल महाविपदा जो हुई थी वो उसमें प्रदूषण हुआ था आपका रेडियोधर्मी अपशिष्ट का। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, केरल तट पर रेडियो एक्टिव प्रदूषण निम्नलिखित में से किस कारण से हुआ था? तो केरल तट पर रेडियो एक्टिव प्रदूषण हुआ था वो थोरियम के कारण हुआ था। ऑप्शन नंबर सी थोरियम यहां पर प्रश्न के लिए राइट आंसर है।
अग्निशमन के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? तो फायर एक्सटिंग्विशर या अग्निशमन के लिए कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग करते हैं, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड आग बुझाने के लिए उपयुक्त होती है। ऑक्सीजन में आग लगती है, कार्बन डाइऑक्साइड के कारण आग बुझती है। क्वार्ट्ज का रासायनिक नाम क्या है? तो क्वार्ट्ज का रासायनिक नाम आपका सोडियम सिलिकेट है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, सोडियम सिलिकेट प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, चांदी हवा में किसकी उपस्थिति के कारण संक्षारित हो जाती है? तो चांदी संक्षारित हो जाएगी यदि हवा में हाइड्रोजन सल्फाइड हो तो चांदी भी संक्षारित हो जाएगी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है, हाइड्रोजन सल्फाइड के कारण। निम्नलिखित में से कौन सा रेडियोधर्मी तत्व है बताइए। रेडियोधर्मी तत्व कौन सा है? तो यूरेनियम एक रेडियोधर्मी तत्व है। ऑप्शन नंबर बी यूरेनियम प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। जैव उर्वरक नाइट्रोजन को निम्नलिखित में से किसमें परिवर्तित करते हैं? तो जैव उर्वरक जो रहते हैं ये नाइट्रोजन को बदल देते हैं अमोनिया में। ऑप्शन नंबर बी अमोनिया में बदल देते हैं नाइट्रोजन को। निम्नलिखित में से किस धातु में अधिकतम ताप चालकता होती है? अधिकतम ताप चालकता आपकी चांदी में होती है। ऑप्शन नंबर सी चांदी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। एक टेस्ट ट्यूब में अमोनिया क्लोराइड के साथ सोडियम हाइड्रोक्लोराइड को गर्म करना किसका उदाहरण होता है? एक टेस्ट ट्यूब में आप अमोनियम क्लोराइड के साथ यदि सोडियम हाइड्रोक्साइड को गर्म करेंगे तो ये उदाहरण है खुला तंत्र का। ऑप्शन नंबर एक खुला तंत्र प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। समताप मंडल में पराबैंगनी विकिरण किसके द्वारा अवशोषित किया जाता है? तो समताप मंडल में जो पराबैंगनी विकिरण होता है ये ओजोन के द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है। ओजोन को क्या कहते हैं बताइए? O two, O three, O four या ओ फाइव। ओजोन क्या है बताइए कमेंट करके। O two, O three, O four या ओ फाइव। नाइट्रिक अम्ल निम्नलिखित में से किसके साथ अभिक्रिया नहीं करता? तो जो नाइट्रिक अम्ल रहता है, राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? ये नहीं करता आपके सोने के साथ, स्वर्ण के साथ अभिक्रिया। Option number A right answer है। उर्वरकों के उर्वरकों के रूप में कौन से कैल्शियम लवण का प्रयुक्त होता है? तो उर्वरकों के रूप में आप प्रयोग करते हैं कैल्शियम सल्फेट का। Option number D calcium sulphate प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से फास्फोरस का कौन सा रूप सबसे ज्यादा प्रक्रिया प्रतिक्रियाशील होगा? तो फास्फोरस का जो रूप, यदि फास्फोरस श्वेत फास्फोरस है तो ये सबसे अधिक श्वेत फास्फोरस फास्फोरस सबसे अधिक सबसे ज्यादा प्रतिक्रियाशील होता है। निम्न में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? राइट आंसर हो जाएगा ऑर्गन गैस, ये ग्रीन हाउस गैस नहीं है। Option number D argon gas प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, हाइड्रोजन की खोज के लिए कौन उत्तरदायी है बताइए। हाइड्रोजन की खोज के लिए इनमें से कौन उत्तरदायी है? तो हाइड्रोजन की खोज के लिए आपका हेनरी कैवेंडिश उत्तरदायी है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर D Henry Cavendish right answer है। मार्श गैस का सही संयोजन क्या है? तो मार्श गैस का सही संयोजन आपका होता है C H four. Option number C C H four ये मार्श गैस कहलाती है, राइट आंसर हो जाएगा। प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक क्या है? तो प्राकृतिक गैस नेचुरल गैस इसका मुख्य घटक होता है आपका methane. Option number A methane प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन से तत्व का लवण अग्नि कीड़ा को रंग प्रदान करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा अग्नि कीड़ा को रंग प्रदान करने के लिए आपका स्ट्रोटियम और barium. Option number C strontium और बेरियम राइट आंसर है। सभी गैसों में दूसरी सबसे हल्की गैस का नाम क्या है? तो सभी गैसों में दूसरे नंबर की सबसे हल्की गैस होती है हीलियम। कमेंट करके बताइए पहली सबसे हल्की गैस कौन सी होती है सभी गैसों में। निम्नलिखित में से कौन सा एक परमाणु के नाभिक में शामिल होता है? क्या पूछा गया है? शामिल होता है। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो परमाणु के नाभिक में आपके प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। ऑप्शन नंबर ए प्रोटॉन और न्यूट्रॉन प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। काइनेटिक्स किसका अध्ययन कहलाता है? तो काइनेटिक्स में हम अध्ययन करते हैं सभी का, मतलब रासायनिक प्रतिक्रिया की दर, कितनी तेजी से प्रतिक्रिया हो रही है उसकी, और एक अभिकारक से उत्पादों को शामिल करने के लिए तंत्र और अणुओं के मार्ग का। तो सभी सत्य हैं। ऑप्शन नंबर डी काइनेटिक्स में सभी का अध्ययन किया जाता है। निम्न में से किस प्रकार का गंध एथेनोइक एसिड जैसी होती है? तो एथेनोइक एसिड जैसी जो गंध होती है ये होती है सिरके की। ऑप्शन नंबर सी सिरका सही आंसर हो जाएगा। एथेनोइक एसिड जैसी गंध होती है इसकी। निम्नलिखित में से कौन सा हाइड्रोकार्बन का एक प्राकृतिक स्रोत नहीं है? तो हाइड्रोकार्बन का प्राकृतिक स्रोत नहीं है अभ्रक। ऑप्शन नंबर डी अभ्रक प्रश्न के लिए राइट आंसर है। निम्न में से किसका प्रयोग हल्के लेकिन मजबूत प्लास्टिक बनाने के लिए किया जाता है? तो हल्के लेकिन मजबूत प्लास्टिक बनाने के लिए पॉलीविनाइल क्लोराइड का पीवीसी का प्रयोग किया जाता है। Option number C PVC right answer हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एसिड अम्ल एक लीड स्टोरेज बैटरी में, लेड स्टोरेज बैटरी में इलेक्ट्रोलाइट के रूप में कार्य करता है? तो इलेक्ट्रोलाइट के रूप में कार्य करेगा आपका sulphuric acid. Option number A sulphuric acid करेगा काम इलेक्ट्रोलाइट के रूप में बैटरी के अंदर। निम्न में से कौन से रसायन को पहले विश्व युद्ध के दौरान जहरीली गैस के एक घटक के रूप में इस्तेमाल किया गया था और जो एक तत्व के रूप में पृथ्वी पर प्राकृतिक रूप से उत्पन्न नहीं है? एक गैस का उपयोग किया गया था पहले विश्व युद्ध में, वो गैस है आपकी ब्रोमीन, इसका यूज किया गया था विश्व युद्ध के दौरान। बेन्यूक्लिक एसिड मतलब आरएनए में निम्नलिखित में से कौन सा नाइट्रोजन युक्त क्षार उपस्थित नहीं होता? कौन सा बोन्यूक्लिक एसिड है? आरएनए। राइट आंसर हो जाएगा। देखिए इसमें साइटोसिन होता है, आरएनए में साइटोसिन होता है, आपका एडिनिन भी होता है और गुआनिन भी होता है, थाइमीन नहीं होता। ऑप्शन नंबर सी यहां पर गलत है, आंसर है थाइमीन। निम्नलिखित में से न्यूक्लिक अम्ल हेतु जो है एकलक कौन सा होता है? तो न्यूक्लिक अम्ल हेतु एकलक आपका होगा nucleotide. Option number C nucleotide प्रश्न के लिए राइट आंसर है। जब बर्फ बनती है तो जल की एंट्रोपी पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो जब बर्फ बनती है तो जल की जो एंट्रोपी होगी वो घट जाएगी, कम हो जाएगी। ऑप्शन नंबर बी घट जाएगी, राइट आंसर हो जाएगा जब पानी जो है बर्फ बन जाएगी। तो जिओलाइट क्या होते हैं? तो जिओलाइट यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, ये हाइड्रेटेड सोडियम और एल्यूमिनियम सिलिकेट होते हैं। Hydrated sodium aluminium silicate, option number यहां पर बी राइट आंसर हो जाएगा। किस कारण से तरल पदार्थों के क्वथनांक में भिन्नता होती है? तो जो तरल पदार्थ होते हैं उनके क्वथनांक अलग-अलग होते हैं, इसका कारण है उनके दाब में भिन्नता, ऑप्शन नंबर ए, उनका जो प्रेशर दाब होता है उसमें भी भिन्नता होती है, इसलिए क्वथनांक भी भिन्न भिन्न हो जाता है। अम्ल वर्षा निम्नलिखित में से किसके द्वारा हुए प्रदूषण से होती है? तो जो अम्ल वर्षा होगी वो होगी आपकी नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड के प्रदूषण से। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड के प्रदूषण से। वातावरण का अवस्तर जो इलेक्ट्रॉन और धनात्मक आयन के कुछ अंशों के मिश्रण से बना है क्या कहलाता है? तो इलेक्ट्रॉन भी है और धनात्मक आयन भी है, इनको मिलाकर मिश्रण से बना हुआ है। यह है आपका ionosphere, option number B ionosphere right answer हो जाएगा। गहरे समुद्र के गोताखोरों को ऑक्सीजन आपूर्ति में हीलियम क्यों मिलाई जाती है, क्या कारण है? तो गोताखोरों के जो जाते हैं गहरे समुद्र में उसमें हीलियम भी मिलाई जाती है क्योंकि यह उच्चतम <clears throat> जो है उच्चतम पर नाइट्रोजन की अपेक्षा खून में कम घुलनशील होती है। जब प्रेशर पड़ता है ना तो नीचे जाओगे आप, प्रेशर पड़ेगा पानी का, तो खून में कम घुलनशील होगी, इसलिए हीलियम मिलाई जाती है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर है। टेरिलीन, एथिलीन, ग्लाइकोल और किस अम्ल का संघनन बहुलक है? तो टेरिलीन, एथिलीन ग्लाइकोल और टेरापथालिक अम्ल का संग जो है अम्ल का संघनन बहुलक है, टेरेपथालिक अम्ल। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। परमाणु बम जो है ये आपका किस सिद्धांत पर कार्य करता है? यहाँ पर क्या सही आंसर हो जाएगा? तो परमाणु बम अनियंत्रित नाभिकीय विखंडन पर कार्य करता है। ऑप्शन नंबर बी अनियंत्रित नाभिकीय विखंडन राइट आंसर हो जाएगा। मक्खन कोलोरेड कब बनता है? तो मक्खन कोलोरेड ये बनता है जब वसा की गुलिकाएं पानी में छितर जाती हैं, वसा की गुलिकाएं पानी में छितर जाती हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही आंसर हो जाएगा। चारकोल घर में क्या जलाकर बनाया जा सकता है? तो चारकोल जो है ये आप हवा की अनुपस्थिति में लकड़ी को जलाएंगे तो बन सकता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। खाना बनाने के लिए प्रयुक्त बायोगैस किसका मिश्रण होता है? तो खाना बनाने के लिए प्रयुक्त जो बायोगैस होती है उसमें आपकी मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड होती है। बायोगैस की बात हो रही है, मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड। कमेंट करके बताइए एलपीजी का मुख्य घटक क्या है? जो हम घर पे सिलेंडर यूज करते हैं ना एलपीजी का, उसका मुख्य घटक क्या है? आप ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। अगला क्वेश्चन देखिए, जब सोडियम बाइकार्बोनेट को अत्यधिक गर्म किया जाता है तो क्या उत्पाद बनेगा? तो सोडियम बाइकार्बोनेट को बहुत ज़्यादा गर्म कर दोगे तो सोडियम कार्बोनेट बन जाएगा। Option number A sodium carbonate प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित विकल्पों में से कार्बन का सबसे शुद्ध रूप क्या है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, कार्बन की बात हो रही है और सबसे शुद्ध रूप तो एंथ्रेसाइट, ये कार्बन का सबसे शुद्ध रूप है। ऑप्शन नंबर ए एंथ्रेसाइट प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किससे स्टेनलेस स्टील में कठोरता आती है? तो स्टेनलेस स्टील को आप यदि कठोर करना चाहें तो उसमें आपको कार्बन का प्रतिशत बढ़ाना पड़ेगा। कार्बन का प्रतिशत बढ़ा के स्टेनलेस स्टील को आप और मजबूत और कठोर बना सकते हैं। निम्नलिखित में से क्या जल में घुलनशील नहीं है? जल में नहीं घुलता है, घुलता है। यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से आपका लेड सल्फेट, ये जल में नहीं घुलेगा। लेड सल्फेट प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए।
निम्नलिखित में से किसके द्वारा सक्रिय काठ कोयला का प्रयोग करते हुए शुद्ध तत्वों में से रंजक पदार्थों को दूर किया जाता है? तो शुद्ध तत्व है, उसमें से यदि आपको रंजक पदार्थों को दूर करना है, प्रक्रिया है अधिशोषण। ऑप्शन नंबर सी अधिशोषण प्रश्न के लिए राइट आंसर है। चार्नोबिल महाविपदा किसके प्रदूषण का परिणाम है? अभी आपने चार्नोबिल के बारे में सुना भी होगा। चार्नोबिल किस देश में पड़ता है कमेंट करके बताइए। तो चार्नोबिल महाविपदा जो हुई थी वो उसमें प्रदूषण हुआ था आपका रेडियोधर्मी अपशिष्ट का। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, केरल तट पर रेडियो एक्टिव प्रदूषण निम्नलिखित में से किस कारण से हुआ था? तो केरल तट पर रेडियो एक्टिव प्रदूषण हुआ था वो थोरियम के कारण हुआ था। ऑप्शन नंबर सी थोरियम यहाँ पर प्रश्न के लिए राइट आंसर है। अग्निशमन के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? तो फायर एक्सटिंग्विशर या अग्निशमन के लिए कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग करते हैं, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड आग बुझाने के लिए उपयुक्त होती है। ऑक्सीजन में आग लगती है, कार्बन डाइऑक्साइड के कारण आग बुझती है। क्वार्ट्ज का रासायनिक नाम क्या है? तो क्वार्ट्ज का रासायनिक नाम आपका सोडियम सिलिकेट है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सोडियम सिलिकेट प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, चांदी हवा में किसकी उपस्थिति के कारण संक्षारित हो जाती है? तो चांदी संक्षारित हो जाएगी यदि हवा में हाइड्रोजन सल्फाइड हो तो चांदी भी संक्षारित हो जाएगी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है, हाइड्रोजन सल्फाइड के कारण। निम्नलिखित में से कौन सा रेडियोधर्मी तत्व है बताइए। रेडियोधर्मी तत्व कौन सा है? तो यूरेनियम एक रेडियोधर्मी तत्व है। ऑप्शन नंबर बी यूरेनियम प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। जैव उर्वरक नाइट्रोजन को निम्नलिखित में से किसमें परिवर्तित करते हैं? तो जैव उर्वरक जो रहते हैं ये नाइट्रोजन को बदल देते हैं अमोनिया में। ऑप्शन नंबर बी अमोनिया में बदल देते हैं नाइट्रोजन को। निम्नलिखित में से किस धातु में अधिकतम ताप चालकता होती है? अधिकतम ताप चालकता आपकी चांदी में होती है। ऑप्शन नंबर सी चांदी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। एक टेस्ट ट्यूब में अमोनिया क्लोराइड के साथ सोडियम हाइड्रोक्लोराइड को गर्म करना किसका उदाहरण होता है? एक टेस्ट ट्यूब में आप अमोनियम क्लोराइड के साथ यदि सोडियम हाइड्रोक्साइड को गर्म करेंगे तो ये उदाहरण है खुला तंत्र का। ऑप्शन नंबर एक खुला तंत्र प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। समताप मंडल में पराबैंगनी विकिरण किसके द्वारा अवशोषित किया जाता है? तो समताप मंडल में जो पराबैंगनी विकिरण होता है ये ओजोन के द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है। ओजोन को क्या कहते हैं बताइए? O two, O three, O four या ओ फाइव। ओजोन क्या है बताइए कमेंट करके। O two, O three, O four या ओ फाइव। नाइट्रिक अम्ल निम्नलिखित में से किसके साथ अभिक्रिया नहीं करता? तो जो नाइट्रिक अम्ल रहता है, राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? ये नहीं करता आपके सोने के साथ, स्वर्ण के साथ अभिक्रिया। Option number A right answer है। उर्वरकों के उर्वरकों के रूप में कौन से कैल्शियम लवण का प्रयुक्त होता है? तो उर्वरकों के रूप में आप प्रयोग करते हैं कैल्शियम सल्फेट का। Option number D calcium sulphate प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से फास्फोरस का कौन सा रूप सबसे ज्यादा प्रक्रिया प्रतिक्रियाशील होगा? तो फास्फोरस का जो रूप, यदि फास्फोरस श्वेत फास्फोरस है तो ये सबसे अधिक श्वेत फास्फोरस फास्फोरस सबसे अधिक सबसे ज्यादा प्रतिक्रियाशील होता है।
निम्न में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? राइट आंसर हो जाएगा ऑर्गन गैस, ये ग्रीन हाउस गैस नहीं है। Option number D argon gas प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, हाइड्रोजन की खोज के लिए कौन उत्तरदायी है बताइए। हाइड्रोजन की खोज के लिए इनमें से कौन उत्तरदायी है? तो हाइड्रोजन की खोज के लिए आपका हेनरी कैवेंडिश उत्तरदायी है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर D Henry Cavendish right answer है। मार्श गैस का सही संयोजन क्या है? तो मार्श गैस का सही संयोजन आपका होता है C H four. Option number C C H four ये मार्श गैस कहलाती है, राइट आंसर हो जाएगा। प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक क्या है? तो प्राकृतिक गैस, नेचुरल गैस, इसका मुख्य घटक होता है आपका methane. Option number A methane प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन से तत्व का लवण अग्नि कीड़ा को रंग प्रदान करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा अग्नि कीड़ा को रंग प्रदान करने के लिए आपका स्ट्रोटियम और barium. Option number C strontium और बेरियम राइट आंसर है। सभी गैसों में दूसरी सबसे हल्की गैस का नाम क्या है? तो सभी गैसों में दूसरे नंबर की सबसे हल्की गैस होती है हीलियम। कमेंट करके बताइए पहली सबसे हल्की गैस कौन सी होती है सभी गैसों में। निम्नलिखित में से कौन सा एक परमाणु के नाभिक में शामिल होता है? क्या पूछा गया है? शामिल होता है। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो परमाणु के नाभिक में आपके प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। ऑप्शन नंबर ए प्रोटॉन और न्यूट्रॉन प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। काइनेटिक्स किसका अध्ययन कहलाता है? तो काइनेटिक्स में हम अध्ययन करते हैं सभी का, मतलब रासायनिक प्रतिक्रिया की दर, कितनी तेजी से प्रतिक्रिया हो रही है उसकी, और एक अभिकारक से उत्पादों को शामिल करने के लिए तंत्र और अणुओं के मार्ग का। तो सभी सत्य हैं। ऑप्शन नंबर डी काइनेटिक्स में सभी का अध्ययन किया जाता है। निम्न में से किस प्रकार का गंध एथेनोइक एसिड जैसी होती है? तो एथेनोइक एसिड जैसी जो गंध होती है ये होती है सिरके की। ऑप्शन नंबर सी सिरका सही आंसर हो जाएगा। एथेनोइक एसिड जैसी गंध होती है इसकी। निम्नलिखित में से कौन सा हाइड्रोकार्बन का एक प्राकृतिक स्रोत नहीं है? तो हाइड्रोकार्बन का प्राकृतिक स्रोत नहीं है अभ्रक। ऑप्शन नंबर डी अभ्रक प्रश्न के लिए राइट आंसर है। निम्न में से किसका प्रयोग हल्के लेकिन मजबूत प्लास्टिक बनाने के लिए किया जाता है? तो हल्के लेकिन मजबूत प्लास्टिक बनाने के लिए पॉलीविनाइल क्लोराइड का पीवीसी का प्रयोग किया जाता है। Option number C PVC right answer हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एसिड अम्ल एक लीड स्टोरेज बैटरी में, लेड स्टोरेज बैटरी में इलेक्ट्रोलाइट के रूप में कार्य करता है? तो इलेक्ट्रोलाइट के रूप में कार्य करेगा आपका sulphuric acid. Option number A sulphuric acid करेगा काम इलेक्ट्रोलाइट के रूप में बैटरी के अंदर। निम्न में से कौन से रसायन को पहले विश्व युद्ध के दौरान जहरीली गैस के एक घटक के रूप में इस्तेमाल किया गया था और जो एक तत्व के रूप में पृथ्वी पर प्राकृतिक रूप से उत्पन्न नहीं है? एक गैस का उपयोग किया गया था पहले विश्व युद्ध में, वो गैस है आपकी ब्रोमीन, इसका यूज किया गया था विश्व युद्ध के दौरान।
बेन्यूक्लिक एसिड मतलब आरएनए में निम्नलिखित में से कौन सा नाइट्रोजन युक्त क्षार उपस्थित नहीं होता? कौन सा बोन्यूक्लिक एसिड है? आरएनए। राइट आंसर हो जाएगा, देखिए इसमें साइटोसिन होता है, आरएनए में साइटोसिन होता है, आपका एडिनिन भी होता है और गुआनिन भी होता है, थाइमीन नहीं होता। ऑप्शन नंबर सी यहां पर गलत है, आंसर है थाइमीन। निम्नलिखित में से न्यूक्लिक अम्ल हेतु जो है एकलक कौन सा होता है? तो न्यूक्लिक अम्ल हेतु एकलक आपका होगा nucleotide, option number C nucleotide प्रश्न के लिए राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किसे मिल्क शुगर भी कहा जाता है? तो मिल्क शुगर के नाम से जाना जाता है, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपका। लैक्टोज को मिल्क शुगर भी कहा जाता है, क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। अब सोडियम बाइकार्बोनेट को अत्यधिक गर्म किया जाता है तो क्या उत्पाद बनेगा? तो सोडियम बाइकार्बोनेट को बहुत ज्यादा गर्म कर दोगे तो सोडियम कार्बोनेट बन जाएगा। Option number A sodium carbonate प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित विकल्पों में से कार्बन का सबसे शुद्ध रूप क्या है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, कार्बन की बात हो रही है और सबसे शुद्ध रूप तो एंथ्रेसाइट, ये कार्बन का सबसे शुद्ध रूप है। ऑप्शन नंबर ए एंथ्रेसाइट प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किससे स्टेनलेस स्टील में कठोरता आती है? तो स्टेनलेस स्टील को आप यदि कठोर करना चाहें तो उसमें आपको कार्बन का प्रतिशत बढ़ाना पड़ेगा। कार्बन का प्रतिशत बढ़ा के स्टेनलेस स्टील को आप और मजबूत और कठोर बना सकते हैं। निम्नलिखित में से क्या जल में घुलनशील नहीं है? जल में नहीं घुलता है, घुलता है। यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से आपका लेड सल्फेट, ये जल में नहीं घुलेगा। लेड सल्फेट प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से किसके द्वारा सक्रिय काठ कोयला का प्रयोग करते हुए शुद्ध तत्वों में से रंजक पदार्थों को दूर किया जाता है? तो शुद्ध तत्व है उसमें से यदि आपको रंजक पदार्थों को दूर करना है, प्रक्रिया है अधिशोषण। ऑप्शन नंबर सी अधिशोषण प्रश्न के लिए राइट आंसर है। चार्नोबिल महाविपदा किसके प्रदूषण का परिणाम है? अभी आपने चार्नोबिल के बारे में सुना भी होगा। चार्नोबिल किस देश में पड़ता है कमेंट करके बताइए। तो चार्नोबिल महाविपदा जो हुई थी वो उसमें प्रदूषण हुआ था आपका रेडियोधर्मी अपशिष्ट का। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, केरल तट पर रेडियो एक्टिव प्रदूषण निम्नलिखित में से किस कारण से हुआ था? तो केरल तट पर रेडियो एक्टिव प्रदूषण हुआ था वो थोरियम के कारण हुआ था। ऑप्शन नंबर सी थोरियम यहां पर प्रश्न के लिए राइट आंसर है। अग्निशमन के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? तो फायर एक्सटिंग्विशर या अग्निशमन के लिए कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग करते हैं, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड आग बुझाने के लिए उपयुक्त होती है। ऑक्सीजन में आग लगती है, कार्बन डाइऑक्साइड के कारण आग बुझती है। क्वार्ट्ज का रासायनिक नाम क्या है? तो क्वार्ट्ज का रासायनिक नाम आपका सोडियम सिलिकेट है। ऑप्शन नंबर यहां पर डी सोडियम सिलिकेट प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, चांदी हवा में किसकी उपस्थिति के कारण संक्षारित हो जाती है? तो चांदी संक्षारित हो जाएगी यदि हवा में हाइड्रोजन सल्फाइड हो तो चांदी भी संक्षारित हो जाएगी। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है, हाइड्रोजन सल्फाइड के कारण।
निम्नलिखित में से कौन सा रेडियोधर्मी तत्व है बताइए। रेडियोधर्मी तत्व कौन सा है? तो यूरेनियम एक रेडियोधर्मी तत्व है। ऑप्शन नंबर बी यूरेनियम प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। जैव उर्वरक नाइट्रोजन को निम्नलिखित में से किसमें परिवर्तित करते हैं? तो जैव उर्वरक जो रहते हैं ये नाइट्रोजन को बदल देते हैं अमोनिया में। ऑप्शन नंबर बी अमोनिया में बदल देते हैं नाइट्रोजन को। निम्नलिखित में से किस धातु में अधिकतम ताप चालकता होती है? अधिकतम ताप चालकता आपकी चांदी में होती है। ऑप्शन नंबर सी चांदी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। एक टेस्ट ट्यूब में अमोनिया क्लोराइड के साथ सोडियम हाइड्रोक्लोराइड को गर्म करना किसका उदाहरण होता है? एक टेस्ट ट्यूब में आप अमोनियम क्लोराइड के साथ यदि सोडियम हाइड्रोक्साइड को गर्म करेंगे तो ये उदाहरण है खुला तंत्र का। ऑप्शन नंबर एक खुला तंत्र प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। समताप मंडल में पराबैंगनी विकिरण किसके द्वारा अवशोषित किया जाता है? तो समताप मंडल में जो पराबैंगनी विकिरण होता है ये ओजोन के द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है। ओजोन को क्या कहते हैं बताइए? O two, O three, O four या ओ फाइव। ओजोन क्या है बताइए कमेंट करके। O two, O three, O four या ओ फाइव। नाइट्रिक अम्ल निम्नलिखित में से किसके साथ अभिक्रिया नहीं करता? तो जो नाइट्रिक अम्ल रहता है, राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? ये नहीं करता आपके सोने के साथ, स्वर्ण के साथ अभिक्रिया। Option number A right answer है। उर्वरकों के उर्वरकों के रूप में कौन से कैल्शियम लवण का प्रयुक्त होता है? तो उर्वरकों के रूप में आप प्रयोग करते हैं कैल्शियम सल्फेट का। Option number D calcium sulphate प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से फास्फोरस का कौन सा रूप सबसे ज्यादा प्रक्रिया प्रतिक्रियाशील होगा? तो फास्फोरस का जो रूप, यदि फास्फोरस श्वेत फास्फोरस है तो ये सबसे अधिक श्वेत फास्फोरस, फास्फोरस सबसे अधिक सबसे ज्यादा प्रतिक्रियाशील होता है। निम्न में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? राइट आंसर हो जाएगा ऑर्गन गैस, ये ग्रीन हाउस गैस नहीं है। Option number D argon gas प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, हाइड्रोजन की खोज के लिए कौन उत्तरदायी है बताइए। हाइड्रोजन की खोज के लिए इनमें से कौन उत्तरदायी है? तो हाइड्रोजन की खोज के लिए आपका हेनरी कैवेंडिश उत्तरदायी है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर D Henry Cavendish right answer है। मार्श गैस का सही संयोजन क्या है? तो मार्श गैस का सही संयोजन आपका होता है C H four. Option number C C H four ये मार्श गैस कहलाती है, राइट आंसर हो जाएगा। प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक क्या है? तो प्राकृतिक गैस नेचुरल गैस, इसका मुख्य घटक होता है आपका methane. Option number A methane प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन से तत्व का लवण अग्नि कीड़ा को रंग प्रदान करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा अग्नि कीड़ा को रंग प्रदान करने के लिए आपका स्ट्रोटियम और barium. Option number C strontium और बेरियम राइट आंसर है। सभी गैसों में दूसरी सबसे हल्की गैस का नाम क्या है? तो सभी गैसों में दूसरे नंबर की सबसे हल्की गैस होती है हीलियम। कमेंट करके बताइए पहली सबसे हल्की गैस कौन सी होती है सभी गैसों में।
निम्नलिखित में से कौन सा एक परमाणु के नाभिक में शामिल होता है? क्या पूछा गया है? शामिल होता है। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो परमाणु के नाभिक में आपके प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। ऑप्शन नंबर ए प्रोटॉन और न्यूट्रॉन प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। काइनेटिक्स किसका अध्ययन कहलाता है? तो काइनेटिक्स में हम अध्ययन करते हैं सभी का, मतलब रासायनिक प्रतिक्रिया की दर, कितनी तेजी से प्रतिक्रिया हो रही है उसकी, और एक अभिकारक से उत्पादों को शामिल करने के लिए तंत्र और अणुओं के मार्ग का। तो सभी सत्य हैं। ऑप्शन नंबर डी काइनेटिक्स में सभी का अध्ययन किया जाता है। निम्न में से किस प्रकार का गंध एथेनोइक एसिड जैसी होती है? तो एथेनोइक एसिड जैसी जो गंध होती है ये होती है सिरके की। ऑप्शन नंबर सी सिरका सही आंसर हो जाएगा। एथेनोइक एसिड जैसी गंध होती है इसकी। निम्नलिखित में से कौन सा हाइड्रोकार्बन का एक प्राकृतिक स्रोत नहीं है? तो हाइड्रोकार्बन का प्राकृतिक स्रोत नहीं है अभ्रक। ऑप्शन नंबर डी अभ्रक प्रश्न के लिए राइट आंसर है। निम्न में से किसका प्रयोग हल्के लेकिन मजबूत प्लास्टिक बनाने के लिए किया जाता है? तो हल्के लेकिन मजबूत प्लास्टिक बनाने के लिए पॉलीविनाइल क्लोराइड का पीवीसी का प्रयोग किया जाता है। Option number C PVC right answer हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एसिड अम्ल एक लीड स्टोरेज बैटरी में, लेड स्टोरेज बैटरी में इलेक्ट्रोलाइट के रूप में कार्य करता है? तो इलेक्ट्रोलाइट के रूप में कार्य करेगा आपका sulphuric acid. Option number A sulphuric acid करेगा काम इलेक्ट्रोलाइट के रूप में बैटरी के अंदर। निम्न में से कौन से रसायन को पहले विश्व युद्ध के दौरान जहरीली गैस के एक घटक के रूप में इस्तेमाल किया गया था और जो एक तत्व के रूप में पृथ्वी पर प्राकृतिक रूप से उत्पन्न नहीं है? एक गैस का उपयोग किया गया था पहले विश्व युद्ध में, वो गैस है आपकी ब्रोमीन, इसका यूज किया गया था विश्व युद्ध के दौरान। बेन्यूक्लिक एसिड मतलब आरएनए में निम्नलिखित में से कौन सा नाइट्रोजन युक्त क्षार उपस्थित नहीं होता? कौन सा बोन्यूक्लिक एसिड है? आरएनए। राइट आंसर हो जाएगा। देखिए इसमें साइटोसिन होता है, आरएनए में साइटोसिन होता है, आपका एडिनिन भी होता है और गुआनिन भी होता है, थाइमीन नहीं होता। ऑप्शन नंबर सी यहां पर गलत है, आंसर है थाइमीन। निम्नलिखित में से न्यूक्लिक अम्ल हेतु जो है एकलक कौन सा होता है? तो न्यूक्लिक अम्ल हेतु एकलक आपका होगा nucleotide. Option number C nucleotide प्रश्न के लिए राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किसे मिल्क शुगर भी कहा जाता है? तो मिल्क शुगर के नाम से जाना जाता है, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपका। लैक्टोज को मिल्क शुगर भी कहा जाता है, क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है।